हेलो गाइस, तो कैसे हो, क्या चल रहा है? तो आपका मेरी चैनल में स्वागत है। तो आज के वीडियो में हम रिव्यू करेंगे 2019 की Malayalam language action thriller heist film Jack and Daniel का, जिसको हिंदी डब वर्जन में सेम नाम से रिलीज किया गया है, जिसको लिखा और डायरेक्ट किया हुआ है एस एल पुरम जयासूर्या ने। फिल्म के लीड रोल में देखने को मिलेंगे Dileep, Arjun Sarja और अंजू कुरियन। सपोर्टिंग कास्ट की बात करें तो सैजू कुरुप्पू, सुरेश कृष्णा, अशोकन, इनोसेंट जनार्दन, देवन और Sadiq. Jack and Daniel film की कहानी की बात करें तो जैक जो बहुत बड़ा चोर है और चोरों के पास से ही चोरी करता है। एग्जाम्पल के तौर पे कहूँ तो जिनके पास बहुत सारा ब्लैक मनी है, जो ब्लैक मनी छुपा के रखे हुए, उनके पास से ही जैक चोरी करता है। और उसके बाद केरला पुलिस जैक नाम के चोर को पकड़ने के लिए डैनियल अलेक्जेंडर नाम के आईपीएस ऑफिसर को अपॉइंट करती है और डैनियल अलेक्जेंडर का रोल प्ले करते हुए नजर आएंगे Arjun Sarja. तो बस यहीं से फिल्म का कैट एंड माउस वाला गेम स्टार्ट हो जाता है। तो अब डेनियल किस तरह से जैक को पकड़ेगा, जैक का एक्चुअल मोटिव क्या है, यही सब बातें फिल्म की कहानी बनाती है। मूवी के राइटर डायरेक्टर यानी कि एस एल पुरम जयासूर्या, जिन्होंने फिल्म के साथ ठीक ठाक काम किया हुआ है। जैसे कि मैंने आपको फिल्म की कहानी बताई, इस टाइप की कहानी आपने बहुत देखी होगी, जहाँ पे जो कैट एंड माउस वाला गेम है वो भी आपने काफ़ी बार देखा हुआ होगा। लेकिन हर बार कोई अच्छी फिल्म आती है जिसमें कैट एंड माउस वाला गेम रखा हुआ होता है, तो उन सभी जगह पे कुछ ट्विस्ट होते हैं, कुछ ऐसे सीक्वेंस होते हैं, उसको काफ़ी बढ़िया तरीके से क्रिएट किया हुआ रहता है। लेकिन इस बार डायरेक्टर जया सूर्या ने ऐसा कुछ नहीं किया हुआ है। उन्होंने वही रूटीन स्टोरी यूज़ की हुई है, वही सब चीज़ें रूटीन तरीके से दिखाई हुई है, सभी चीज़ें प्रिडिक्टेबल नज़र आती है। पूरी तरह से ये फिल्म एक रूटीन प्रिडिक्टेबल नज़र आती है, जिसकी ट्रीटमेंट भी पूरी तरह से ठीक ठाक नज़र आ रही थी। तो इस फिल्म के डायरेक्शन या नरेशन की बात करें, उसमें कुछ भी ऐसा नया देखने को नहीं मिलेगा जो फिल्म एक एक्स्ट्रा फैक्टर ऐड करता हो। मूवी के म्यूजिक की बात करें तो बैकग्राउंड स्कोर डिसेंट था, जो फिल्म के सीन को बढ़िया तरीके से सपोर्ट करने की कोशिश कर रहा था। सिनेमेटोग्राफी की बात करें तो वो टॉप नॉच की देखने को मिलेगी। फिल्म में जिस तरह से कैमरा वर्क किया हुआ है वो काफ़ी क्लीन और एंगेजिंग नज़र आ रहा था। और फिल्म में जो एक्शन कोरियोग्राफी की हुई है वो काफ़ी बढ़िया है। जिस तरह से स्टंट को कोरियोग्राफ किया हुआ है, जिस तरह से स्टंट सीक्वेंस को बढ़िया तरीके से सेट किया हुआ था, उन सभी चीज़ों का एग्जीक्यूशन और एलिवेशन परफेक्ट नज़र आ रहा था। वो सभी चीज़ें काफ़ी एंगेजिंग लग रही थी। एडिटिंग की बात करें तो फिल्म में कुछ ऐसे सीक्वेंस थे जिसे आसानी से अवॉइड किया जा सकता था। कुछ अननेसेसरी सीन्स देखने को मिलेंगे जिसकी ज़रूरत नहीं थी, अगर उसे काट देते तो फिल्म थोड़ी छोटी हो सकती थी। अब बात करते हैं परफॉर्मेंस की, तो Dileep जो अपना काम बखूबी निभाते हुए नजर आते हैं, उन्होंने जैक का रोल बढ़िया तरीके से निभाया हुआ है। हालांकि वो रोल इतना कुछ नया नहीं था, उन्होंने इससे पहले से बहुत सारे रोल प्ले किए हुए, जिसकी वजह से उनके लिए सब चीजें आसान लग रही थी। Arjun Sarja जो आईपीएस ऑफिसर के रूप में दिखाई देंगे, उनका रोल बढ़िया था और उन्होंने बढ़िया तरीके से निभाया हुआ है। उन्होंने जिस तरह से अपने एक्शन सीक्वेंस को डिलीवर किया हुआ है वो बढ़िया है। अंजू कुरियन जिनके पास उतना कुछ खास करने के लिए नहीं था, लेकिन वो Arjun Sarja की लव इंटरेस्ट का रोल प्ले करती हुई नजर आती है, जहाँ पे उनको जितना भी काम मिला हुआ है वो बढ़िया है। अशोकन साइजू कुरुपु जिनकी कॉमेडी फिल्म में अच्छी तरह से काम करती है, जो हमें हंसाने में जरूर कामयाब रहते हैं। इस फिल्म का जोनर है एक्शन थ्रिलर, जिसके मुकाबले फिल्म काफी स्लो चलती हुई नजर आती है। फिल्म में कई सीक्वेंस है जो काफी स्लो पेस के साथ चलते हैं, जिसकी वजह से उन सभी चीजों की जो प्रोसीडिंग है वो हमें थोड़ी बोरिंग लगने लगती है। इसके अलावा सेकंड हाफ में जो एक दो चीजें देखने को मिलती है वो भी ठीक ठाक नजर आ रही थी। फिल्म के जितने भी ट्विस्ट और टर्न्स थे वो सभी चीजें प्रिडिक्टेबल थी। फिल्म में ऐसे कई एरिया देखने को मिल जाएंगे जो आसानी से पूरी तरह से ऑडियंस को बोर करते हुए नजर आएंगे। लेकिन फिल्म में जो मैंने अभी आपको बताया कि सपोर्टिंग आर्टिस्ट की कॉमेडी की वजह से, अशोकन साइजू कुरुप्पु, उन सभी लोगों की कॉमेडी की वजह से फिल्म में थोड़ा रिलीफ मिलता है। बोरिंग फिल्म में थोड़ा वो हमें हंसाने में कामयाब रह जाते हैं। तो मैं 2019 की Malayalam language action thriller heist film Jack and Daniel को 5 आउट ऑफ 10 की रेटिंग देता हूं। तो कुल मिला के बात करें तो जैक एंड डेनियल वही कैट एंड माउस वाली फिल्म है जहां पे एक अच्छा पुलिस देखने को मिलेगा, दूसरी तरफ एक अच्छा चोर देखने को मिलेगा और इस टाइप की स्टोरी आपने काफ़ी बार देखी होगी। इस टाइप की ट्रीटमेंट रूटीन है, इस टाइप की ट्रीटमेंट और एग्जीक्यूशन आपने पहले देखा हुआ होगा। फिल्म के जो ट्विस्ट है वो भी काफ़ी रूटीन है, वो सभी चीज़ें आपने देखी हुई होगी। तो ओवरऑल एक पूरी तरह से रूटीन फिल्म है जहां पे आपको कुछ भी नया ऑफर नहीं हो रहा है। अगर आप Dileep और Arjun Sarja में से किसी के फैन हो तो उनके लिए फिल्म देख सकते हो, अदरवाइज ऐसा कुछ नया देखने को नहीं मिलता है, स्किप कर सकते हो। तो बस गाइस आज के रिव्यू में इतना ही था। आई होप आपको ये रिव्यू पसंद आया होगा। अगर रिव्यू पसंद आया तो वीडियो को लाइक और शेयर जरूर कीजिएगा। अगर आपने ये फिल्म देख ली है या फिल्म देखने वाले हो तो फिल्म देखने के बाद हमें comment करो कि आपको ये फिल्म कैसी लगी। तो और भी ऐसे नए साउथ इंडियन मूवी के हिंदी रिव्यू के लिए, अपकमिंग साउथ इंडियन मूवीज की न्यूज़ के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा। Thank you.